अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. So मैं ईद के लिए रेडी होने लगी थी, ये प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करूँगी। सबसे पहले मैंने पाउंड्स की क्रीम अपने पूरे फेस पे लगाई है अच्छे से, ताकि मेरे फेस जो है वो मॉइस्चराइज़ हो जाए। फेस को मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इससे आपकी जो बेस होती है वो बहुत अच्छी बनती है और कोई ड्राई पैचेस वगैरह भी नहीं आते हैं। तो नेक को, फेस को अच्छे से क्रीम अप्लाई करके मॉइस्चराइज़ कर लें, कोई भी क्रीम यूज़ कर लें। मैं पाउंड्स की यूज़ करती हूँ जेल वाली। उसके बाद यहाँ पर मैं अपनी आइज़ को पहले मेकअप स्टार्ट करूँगी। तो मैंने यहाँ पे क्रिस्टाइन का आई कंसीलर लिया है, लिपस्टिक शेप में आता है, ये बड़ा अच्छा है। इसको मैंने अच्छे से अपनी पूरी आइज़ पे अप्लाई कर लिया है। उसके बाद मैं इसको फिंगर की हेल्प से ही ब्लेंड आउट करूँगी। ठीक है, ये बहुत ही क्रीमी फॉर्म में कंसीलर है। इसका लगाने का फ़ायदा ये होता है कि आपका जो आई शेडो है उसकी पिगमेंट बहुत अच्छी आती है। और इसको मैं इसी तरह फिंगर की हेल्प से अच्छी तरह ब्लेंड आउट कर रही हूँ। और उसके बाद जब मैं इसके ऊपर आई शेडो लगाऊंगी ना, तो एक तो वो गिरेगा नहीं और दूसरा कि उसकी जो पिगमेंट है वो बहुत अच्छी आती है। फिंगर से मैं ब्लेंड इसलिए कर रही हूँ, ब्रश से नहीं कर रही हूँ कि ब्रश की वजह से ना स्ट्रोक्स आ जाते हैं और फिंगर की गर्माइश की वजह से, आपके हाथ की गर्माइश की वजह से बहुत अच्छे से डिज़ोल्व हो जाएगी स्किन के अंदर। उसके बाद इसको सेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो मैं फेस पाउडर से इसको सेट कर रही हूँ ताकि ये क्रीज ना कर जाए। उसके बाद ग्लैमरस पैलेट यूज़ कर रही हूँ, ग्लैमरस फेस वालों का ये, इसमें से ये रेड शेड ले रही हूँ मैं, महरूनिश रेड टाइप सा, उसकी मैं बेस क्रिएट करूँगी नीचे अपनी लैश लाइन के ऊपर, क्योंकि मेरा जो ड्रेस है वो मेहरून है और मैं ये जो लुक क्रिएट करूँगी ये मैं स्मोकी आई लुक क्रिएट करूँगी maroon brown and black colour use करके। बहुत इजी है, बस आपने आई शेडो अप्लाई करना है अपनी लिड के ऊपर और उसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है ताकि उसका कोई भी जो है वो लाइंस या स्ट्रोक्स या वो ऐसे एक पैची सा ना लगे। अच्छे से उसको ब्रश की हेल्प से ब्लेंड आउट कर लें। देन कोई सा भी ब्राउन शेड लें, डार्क लाइट या कोई सा भी जो आपको अच्छा लगे, उससे आपने अपना आउटर कॉर्नर और जो आपकी क्रीज लाइन होती है ना उसको अच्छे से जो है वो ब्लेंड आउट करना है। यहाँ मैंने ऑफ कैमरा ब्लेंड आउट कर लिया ब्राउन शेड के साथ। उसके बाद रेड जो था वो मुझे कम लग रहा था, तो मैं फिंगर की हेल्प से इसके ऊपर और थोड़ा सा रेड लगा रही हूँ और इसको मैं दोबारा से ब्लेंड आउट कर लूँगी अच्छे से, क्योंकि जब आप ब्लेंडिंग करते हो ना तो आपने बिल्डअप करना होता है आई शेडो अपना आहिस्ता आहिस्ता, ताकि एकदम ज़्यादा भी ना लग जाए और एकदम से गायब भी ना हो जाए। तो यहाँ पे बस मैं अच्छे से ब्लेंडिंग करके अपना आई शेडो बिल्डअप कर रही हूँ। उसके बाद मैं एक पतला सा ब्रश लूँगी जिसके ब्रिसल्स आगे से बहुत पतले होते हैं, जिससे आप लाइनर भी अप्लाई कर सकते हो। उसमें मैं ब्लैक शेड लूँगी और ब्लैक शेड मैं इस तरह से अप्लाई करूँगी कि मर्ज हो जाए रेड के साथ अच्छी तरह।
थोड़ा थोड़ा सा ब्लैक शेड लेके उसको आपने बिल्डअप करना है। ये ना हो कि एकदम ज़्यादा लग जाए और आँख ख़राब हो जाए, इसलिए बिल्कुल बारीक बारीक सा लगाना है और आउटर कॉर्नर को अच्छे से ब्लेंड करते रहना है, इनर कॉर्नर को भी। और ये एक मोटा सा थिक सा लाइनर टाइप लग जाएगा। ऐसे आराम आराम से आपने बिल्ड करना है, क्योंकि ब्लैक शेडो के साथ मेकअप करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है। इसके फैलने का और ज़्यादा लग जाने का ख़तरा ज़्यादा होता है। तो आपने इसको बहुत थोड़े थोड़े लेके अच्छे से ब्लेंड करना है। फिर आपने वही ब्रश लेना है जिससे आपने अपना रेड शेडो ब्लेंड किया था और ब्लैक को अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। दूसरी आई जो है वो मैं ऑफ़ कैमरा करके आऊँगी, वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो यहाँ पर जी दोनों आइज़ मैंने अच्छे से ब्लेंड आउट कर ली हैं और ब्लैक शेडो से मैंने स्मोकी लुक दे दिया है हल्का सा, क्योंकि इतना डार्क हमने करना नहीं है, ईद का लुक है, कोई शादी का लुक तो है नहीं। आइज़ के नीचे जितना भी रेजिड्यू आई शेडो का गिरा है थोड़ा बहुत वो मैं रिमूव कर रही हूँ वाइप की हेल्प से और आई के कॉर्नर की शेप भी मैं इसी इसी से बना लूँगी। अब जी यहाँ पर मैं जो हूँ वो अपने फेस के ऊपर कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ पहले, ताकि जितनी भी मेरे डार्क सर्कल्स हैं वो हाइड हो जाए। ये पिंकिश टोन में है तो ये जितने भी मेरे स्टेन्स हैं ना फेस के ऊपर, पिंपल के निशान और पिंपल्स और ब्लैक ब्लैक जहाँ से भी मेरे हुआ हुआ है वहाँ सब मैं जगह पे अच्छे से अपने फेस के ऊपर यही वाला कंसीलर अप्लाई करूँगी। ये फेस कंसीलर भी है, आई कंसीलर भी है और अब ये वेट ब्यूटी ब्लेंडर से या स्पंज से आप इसको अच्छे से ब्लेंड आउट कर सकते हैं। अच्छे से मैं ब्लेंड कर रही हूँ इसको ताकि ये जो स्ट्रोक्स पड़े हुए हैं ये ख़त्म हो जाए और ये अच्छे से ब्लेंड हो जाए, फेस के अंदर डिज़ोल्व हो जाए। इसके बाद मैं इसके ऊपर जब बेस अप्लाई करूँगी ना तो कोई भी दाग धब्बे और जो पिगमेंटेशन होती है फेस पे वो फिर नज़र नहीं आती है। तो इस तरह से आप अपने फेस के ऊपर यूँ कंसील करके अच्छे से, तो उसके बाद अगर फाउंडेशन अप्लाई करेंगे ना तो अच्छे से फाउंडेशन ब्लेंड भी हो जाएगी और कोई भी निशान वगैरह नज़र नहीं आएंगे। तो जी यहाँ पे नेक को आपने बिल्कुल नहीं भूलना। नेक पे भी मैं अच्छे से कंसीलर अप्लाई करूँगी क्योंकि प्रेगनेंसी की वजह से ये जो एरिया है ना मेरी नेक का बहुत डार्क हो गया हुआ है। जितना मर्ज़ी इसको ठीक कर लो, फेशियल कर लो या जो मर्ज़ी कर लो, ये पिगमेंटेशन नहीं जा रही। तो इसके ऊपर मैंने अच्छे से कंसीलर अप्लाई किया है और इसको मैं अच्छे से अब ब्लेंड करूँगी। ब्लेंड करने के बाद जो फाउंडेशन मैं अप्लाई करूँगी वो भी मैं पूरी नेक पे अप्लाई करूँगी। नेक को आपने कभी भी नहीं भूलना होता, चाहे आप हैवी मेकअप कर रहे हैं, लाइट कर रहे हैं या आप बिल्कुल डेली मेकअप कर रहे हैं, नेक जो है ना आपकी अलग ही एक नज़र आना शुरू हो जाती है, इसलिए नेक पे लाजमी अप्लाई किया करें। अब मैं ये मेबेलिन की फिट मी फाउंडेशन अप्लाई करने लगी हूँ अपने पूरे फेस पे अच्छे से और नेक पे भी अप्लाई करूँगी। इसको मैंने अपने हाथ पे निकाल लिया थोड़ा सा और अब मैं ये डॉट डॉट करके अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ ताकि जहाँ जहाँ मुझे चाहिए वहाँ वहाँ मैं लगा लूँ। उसके बाद मैं इसको फिंगर की हेल्प से ही ब्लेंड आउट करूँगी और जितना भी रेजिड्यू मेरे हैंड पे था उसको मैंने नेक पे अप्लाई कर लिया है।
अब पहले जैसे क्रीम अप्लाई करते हैं ना, मैं ये वाली फाउंडेशन क्योंकि बहुत लाइट वेट है और फुल कवरेज है तो इसको मैं इसी तरह ब्लेंड कर लेती हूँ। मुझे इसके लिए वेट ब्यूटी ब्लेंडर की या ब्रश की ज़रूरत नहीं होती और इससे इतनी प्यारी कवरेज आती है और आपका प्रोडक्ट भी ज़ाया नहीं होता है। तो ये देखिए हम आप मैं इसको इतनी अच्छे तरीके से ब्लेंड आउट कर लूँगी ना पूरे फेस पे, नेक पे, मेरी जहाँ जहाँ ईयर्स पे, जहाँ जहाँ भी लगानी है ना, ये इतनी सी फाउंडेशन पूरी कवरेज दे देगी फेस की, नेक की, क्योंकि बहुत कम लग रही है और प्रोडक्ट भी ज़ाया नहीं हो रहा ब्यूटी ब्लेंडर या स्पंज की या ब्रश की वजह से। और फिंगर्स की जो हैंड की आपके और फिंगर्स की गर्माइश होती है ना, उससे ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथली ब्लेंड आउट हो जाती है। और ये वाटर कन इसकी जो है वो है ऑयल बेस नहीं है, वाटर बेस है, तो इस वजह से जो है ना ये इतनी हैवी लुक नहीं देती है। सो यहाँ पर जी मैंने अच्छे से फेस पे अपने ब्लेंड कर ली है, नेक पे भी ब्लेंड कर ली है। और अब मैं एक क्रिस्टाइन का पैनकेक लगाऊंगी क्योंकि मेरी स्किन ऑयली है, मुझे पसीना और ऑयल आ जाएगा तो इसकी वजह से थोड़ा वो कवर अप हो जाता है। पूरे फेस पे अच्छे से जहाँ जहाँ मैंने फाउंडेशन लगाई है ना, नेक पे और ईयर्स पे, फेस पे, मैं अच्छी तरह पाउडर लगा लूँगी अपने फेस के ऊपर। नेक को आपने फिर नहीं भूलना, नेक को लाजमी आपने साथ साथ टचअप करते रहना है, ठीक है। अगर आपने फेस पे फेस पाउडर लगाया तो आपने नेक पे भी लगाना है। उसके बाद जी मिस रोज़ का ये पैलेट है, इसमें ब्लश भी है, ब्राउन्ज़र भी है, कॉन्टोर का शेड भी है और हाइलाइटर भी है ये, और आई शेडोज़ भी हैं। ये बहुत ही प्यारा पैलेट है मिस रोज़ का, मैंने ये ऑर्डर किया हुआ था। इससे मैंने पिंक सा ब्लश ऑन उठाया और अपने फेस पे अब मैं ब्लश ऑन अप्लाई करूँगी। अब मैं अपना फेस मेकअप कंप्लीट करूँगी, उसके बाद आइज़ पे मैं बाद में आऊँगी। तो सबसे पहले जी मैंने यहाँ पे अब ब्लश लगाना शुरू किया है अपने फेस के ऊपर। ये इसका ब्राउन्जिंग शेड है, इसी से मैं सेम ब्रश से ही मैं ब्राउन्स भी कर लूँगी अपने चीक्स को और अपने नोज़ को, फोरहेड वाली साइड्स अच्छे से, ताकि ये ब्लश ऑन जो है ना ब्लेंड हो जाए ब्राउन्ज़र के अंदर। मैं क्रीम वगैरह प्रोडक्ट्स इतने यूज़ नहीं करती, मैं ड्राई प्रोडक्ट्स ही प्रेफर करती हूँ जो पाउडर प्रोडक्ट्स होते हैं ना। तो मैंने यहाँ पे क्रीम कॉन्टोर वगैरह नहीं किया, मैंने बस अपने फेस को हल्का सा ब्रॉन्ज़ कर लिया है ताकि एक बड़ी प्यारी सी लुक आ जाए कंटोरिंग की। नोज़ भी मैंने इसी तरह से कंटोर कर लिया है और उसके बाद जो है बस यहाँ पर इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आप भी इसी तरह अगर लुक करेंगे ना अपनी तो आपका बहुत ही ब्लेंडेड सा लुक आएगा। यहाँ पे जी अब मैं मस्कारा अप्लाई करूँगी। ये two in one she glam का मस्कारा है, वाटरप्रूफ, और ये बहुत अच्छा मस्कारा है, बहुत अच्छा वॉल्यूम देता है।
पहले मैं इसकी थिन साइड अप्लाई करूँगी ताकि जितना भी प्रोडक्ट जो है आई शेडोज़ वगैरह का मेरी आइज़ पे लगा हुआ है ना, वो रिमूव हो जाए। और यहाँ पे ऑफ़ कैमरा मैंने लाइनर अप्लाई कर लिया था, उसकी रिकॉर्डिंग पता नहीं क्यों नहीं हुई, वो जो है वो मैं आपके साथ फिर किसी दिन शेयर कर दूँगी। अब यहाँ पे मैंने इसका ये फुल वॉल्यूम वाला ब्रश निकाला है और उससे मैं अप्लाई करूँगी। इसको लगाने के बाद फेक लैशेज़ की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, ये इतना अच्छा वॉल्यूम देता है आई लैशेज़ को और ये उतरता नहीं है, आपकी आई लैशेज़ बैठती नहीं है। अक्सर मस्कारा लगाओ थोड़ी देर बाद लैशेज़ बैठ जाती हैं, लेकिन ये बहुत अच्छा वाटर प्रूफ है और ये उतरता भी नहीं है। देखें मेरी कितनी अच्छा वॉल्यूम दिया है इसने मेरी लैशेज़ को। यहाँ पे जी मैं पिंक फ्लैश का आईब्रो पेंसिल यूज़ कर रही हूँ। उसके एक साइड पे क्रीम प्रोडक्ट है और दूसरी साइड पे इसके ब्रश है। इससे जितना भी आपके आईब्रो के ऊपर प्रोडक्ट लगा होता है, बेस, फाउंडेशन वगैरह, पैन केक या फेस पाउडर, वो सारा उतार देता है ये। और इसका ब्रश जो है उससे आप बाद में ब्रश कर लो तो आपकी आईब्रोज़ फुल लगती हैं। और इसका जो शेड है वो मैं ब्राउन, डार्क ब्राउन यूज़ कर रही हूँ। और इससे मैं अपने पूरी आईब्रो को जो है अच्छे से जहाँ जहाँ मिस मिसिंग लग रहे हैं ना मुझे बाल, वहाँ मैं अप्लाई कर दूँगी तो मेरी आईब्रोज़ बहुत अच्छे से थिक थिक अप हो जाएंगी। यहाँ पे भी मैंने प्रोडक्ट लगा लिया था अपनी आईब्रोज़ के ऊपर। अब मैं ब्रश की हेल्प से इसको ब्लेंड करूँगी। आपने कभी भी ब्लैक के ऊपर ब्लैक शेड नहीं लगाना होता। अगर आपकी जेट ब्लैक मेरी तरह आईब्रोज़ हैं तो आपने ब्राउन लगाना होता है, और ताकि आपका जो है वो लुक बहुत ही नेचुरल लगे। तो यहाँ पे जितना भी ऊपर नीचे लग गया है वो मैं बाद में रिमूव कर दूँगी। अभी मैं अच्छे से इसको ब्लेंड कर लूँगी इसी के ब्रश की हेल्प से, और बहुत अच्छे से ये ब्लेंड हो जाएगा और बहुत प्यारा सा लुक देगा। ब्लेंड करने के बाद मैंने फेस पाउडर का स्पंज उठाया है और उससे मैंने ऊपर जितना भी एक्स्ट्रा लग गया था वो रिमूव कर दिया अच्छे से, और नीचे से भी रिमूव कर दिया है। अब यहाँ पर मैं लिपस्टिक लगाने लगी हूँ। लिपस्टिक मैंने क्रिस्टाइन की ये मेरून लिपस्टिक लगाई है और इससे मैं अपनी आउटलाइन पहले अच्छे से बना लूँगी। देन अच्छे से आउटलाइन लगाने के बाद फिर मैं इसके अंदर जो है लाइट शेड लगाऊंगी ताकि जो मेरे लिप्स हैं वो और ज़्यादा अच्छे और प्रोमिनेंट लगें। शेप में बनाना बहुत ज़रूरी है लिप पेंसिल से, ताकि आपकी जो लिपस्टिक है वो बहुत ही स्मूथ लगे और पैची ना लगे और बड़ी प्यारी सी एक लुक आए। सो यहाँ पे मैं लिप्स को अच्छे से लिप लिप पेंसिल लगा रही हूँ और उसके बाद मैं इसके अंदर लाइट शेड लगा लूँगी। लाइट शेड मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, ये मेबेलिन का पर्पलिश पिंक सा शेड है, बड़ा प्यारा सा। उसको मैं ऐसे डैब डैब करूँगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लग जाता है, और ऐसे अपने लिप्स को अच्छी तरह आपस में मिला लूँगी। तो ये देखिए अब आप कितना प्यारा सा शेड बन गया, मेहरूनिश पिंक टाइप सा। यहाँ पर अब मैंने वही वाला पैलेट लिया है, रेड एंड ब्लैक शेड में जो है इसका मिक्स करके लोअर लैश लाइन पर लगाऊंगी ताकि एक प्रॉपर आई लुक मेरा कंप्लीट हो जाए। सो यहाँ पर जी मैं इस तरह से बारीक ब्रश की हेल्प से ये अपनी लोअर लैश लाइन जो है वो ब्लेंड आउट कर रही हूँ ताकि एक प्रॉपर लुक आ जाए।
दूसरी आई पे भी मैं इस तरह से अप्लाई करूँगी, लेकिन बहुत हल्के हैंड से आपने अप्लाई करना है ताकि ज़्यादा ना लग जाए, क्योंकि आप ब्लैक एंड मेहरून लगा रहे हैं। और उसके बाद मैंने ये मिस रोज़ के पैलेट से हाइलाइटर लिया और अपने फेस को थोड़ा बहुत हाईलाइट कर लिया है। आ, अपनी ये जो चीक बोन्स होती हैं इनको और नोज़ को अच्छे से ब्लेंड आउट करके मैं हाईलाइट कर लूँगी। इसके बाद जी मेरा मेकअप लुक कंप्लीट हो जाएगा और मैं आपके साथ अपनी फ़ाइनल लुक शेयर करती हूँ।
सो गाइस ये था मेरा Eidlook. आप देख सकते हैं धूप में मैंने किस तरह से ब्लेंड किया है शेडो और ये मैंने मेहरून स्मोकी सा लुक दिया है आँखों को। ये मेरा फुल लुक है और होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Please like, share and comment. मैंने आपको दोनों लाइट्स में अपना मेकअप दिखा दिया है, डे लाइट में भी और रूम लाइट में भी। होप कि आपको ये लुक अच्छा लगा होगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।